हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस channel RK civil services study point में। देखिए फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बहुत ही महत्वपूर्ण और अहम खबरें लेकर आए हैं जो कि आपके लिहाज से काफ़ी खास हो सकती हैं, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा क्योंकि हर एक खबर ही खास है। यहाँ हम बात कर लेते हैं सबसे पहले कि अशिक्षा और बेरोजगारी के जिम्मेदार नेता हैं या अधिकारी। तो इस तरीके का ये प्रश्न पूछा गया यूपीपीसीएस में अभी जो इंटरव्यू चल रहे हैं वहाँ। वैसे ये सवाल आपसे भी है कि कौन है जिम्मेदार, तो इस तरीके का काफ़ी सूझबूझ से आंसर दिया गया, लेकिन थोड़ा पहले परेशान करने वाला भी था ये प्रश्न क्योंकि बड़ा ही सोच समझकर जवाब देना रहता है। तो और दूसरी खबर यहाँ ये भी है कि जो है Uppsc पर लगेगा प्रतियोगियों का जमघट। तो एपीएस यानी निजी यानी अपर निजी सचिव की भर्ती ना निकालने से नाराज़ प्रतियोगी उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग का घेराव करेंगे। पाँच अप्रैल को होने वाले प्रदर्शन में प्रदेश के विभिन्न जिलों के अभ्यर्थी शामिल होंगे। इसके मद्देनज़र शनिवार को प्रतियोगियों ने आयोग अध्यक्ष को ज्ञापन भी दिया है। बताया है कि 2013 के बाद एपीएस की भर्ती नहीं निकली, इससे हजारों अभ्यर्थी ओवरेज हो रहे हैं। भर्ती ना निकलने से प्रतियोगियों को मानसिक पीड़ा से गुजरना पड़ रहा है। तो ये आप पूरी खबर देख सकते हैं, यानी कल इसके लिए धरना प्रदर्शन होगा। अगर आप लोग भी इससे संबंधित हैं तो इस खबर को ध्यान से देख लीजिएगा। और क्योंकि ये भर्ती काफ़ी टाइम से नहीं निकली है और कल यानी पाँच अप्रैल है। और ये खबर है हमारे यूपी बोर्ड की परीक्षाओं से रिलेटेड। मई में पूरी हो जाएंगी यूपी बोर्ड की परीक्षाएं। कार्यक्रम एक दो दिन में, यानी कि पंचायत चुनाव की वजह से यूपी बोर्ड भी प्रभावित हुआ एग्ज़ाम, और पंचायत चुनाव के कारण बोर्ड परीक्षा कार्यक्रम में होगा बदलाव। बोर्ड परीक्षा में छप्पन लाख से अधिक परीक्षार्थी पंजीकृत हैं, तो ये बात भी आप लोग समझ सकते हैं क्योंकि आ, मतलब थोड़ा लेट हो गया था सब कुछ क्लियर होने में, फिर अधिसूचना जारी होने के बाद ही डेट जो है फाइनल हो सकी है। तो इस तरीके से अब जो है ये इसका भी कार्यक्रम एक दो दिन में घोषित हो जाएगा और लगभग मई में पूरी हो जाएंगी यूपी बोर्ड की परीक्षाएं। डिजिटल गांव में एक क्लिक से मिलेगी हर जानकारी, यानी कि प्रदेश के पंचायत पंचायत जो भवन है बनेंगे डिजिटल व्यवस्था के केंद्र, आसानी से ग्रामीणों तक पहुंच सकेंगी सरकारी योजनाएं। और जो है ऑनलाइन पढ़ाई में छात्रों को मिलेगी मदद, क्योंकि ग्रामीण क्षेत्रों में जब विद्यार्थियों को इंटरनेट की खराब कनेक्टिविटी की वजह से ऑनलाइन पढ़ाई में परेशानी होती है, मगर नई योजना से प्रदेश के पैंतालीस हज़ार ग्राम सभाओं को हाई स्पीड इंटरनेट से जोड़ा जाएगा। इससे विद्यार्थियों को ऑनलाइन पढ़ाई में दिक्कतें नहीं आएंगी, वे डिजिटल लाइब्रेरी का भी लाभ उठा सकेंगे। तो ये विद्यार्थियों के लिए भी अच्छी खबर कह सकते हैं। बाकी इससे संबंधित आप खबर पूरी देख सकते हैं।
और आप लोग यहाँ देखिए कि तहसीलदारों को पदोन्नति के लिए अभी करना पड़ सकता है इंतज़ार, क्योंकि जानते ही हैं कि आचार संहिता लगी हुई है और वहाँ पदोन्नति, स्थानांतरण और नई नियुक्तियाँ ये सब रुक जाती हैं, तो इसी वजह से ये जो है अभी इंतज़ार बढ़ सकता है। आयोग ने संस्तुतियाँ भेजी कि तहसीलदारों को डिप्टी कलेक्टर के पद पर होनी है पदोन्नति। आयोग की चुनाव आचार संहिता में है ये प्रावधान क्या क्या है। चुनाव की अधिसूचना जारी होने के बाद संबंधित अधिकारियों के स्थानांतरण, नियुक्ति, पदोन्नति पर पूर्ण प्रतिबंध रहेगा। अपरिहार्य परिस्थिति में स्थानांतरण, नियुक्ति व पदोन्नति की कार्रवाई आयोग की पूर्व अनुमति लेने के बाद ही की जा सकेगी। अगर हम यहाँ ltgrade की बात करें तो हमारी ltgrade भर्ती जो है पोर्टल खुलने में आचार संहिता का कोई भी प्रभाव नहीं होता है, यानी कि पोर्टल जो खुलना है वो एक ऑफिशियल काम है, उससे आचार संहिता का कोई मतलब नहीं है। दूसरी बात यह है कि नियुक्ति भी आ, वैसे तो ये पुरानी भर्ती है, नियुक्ति में भी कोई विलंब नहीं होना चाहिए था, लेकिन इन लोगों की तो मंशा ही गलत थी, तो इसमें क्या किया जा सकता है। इनको तो एक बहाना चाहिए था और ये बहाना मिल गया। तो वैसे तो उनहत्तर हज़ार में तो नियुक्ति मिल गई थी और बस चुनाव आयोग से परमिशन की ज़रूरत रहती है, लेकिन अब ये है कि इन लोगों को करना ही नहीं है। चलिए ठीक है, मत करिए, लेकिन हम ये कहते हैं कि जो है अप्रैल में काउंसलिंग कंप्लीट हो जाए, जिससे कि मई शुरू में ही हमारी ज्वाइनिंग हो सके, हमारी जो नियुक्ति प्रक्रिया है जल्द से जल्द कंप्लीट हो सके। ये तभी हो सकता है जब अप्रैल में काउंसलिंग कंप्लीट हो जाएगी। देखिए अब हम लोगों को दो तीन दिन इंतज़ार इसलिए करना पड़ रहा है क्योंकि नेतृत्वकर्ता जो है हमारे अभी बिज़ी हैं या फिर कह सकते हैं दिक्कत है, इंटरव्यू भी है सात मार्च को, तो इसलिए वो एक्टिव नहीं हो पा रहे हैं। और बाकी उनके अलावा मुझे तो कोई दिखता नहीं है। प्रतियोगी मोर्चा ही ltgrade का अभी तक नेतृत्व बहुत बेहतर तरीके से करता आया है, इसके अलावा कोई उतना एक्टिव नहीं रह पाता है, इतना एक्टिव नहीं बन पाया है या कह सकते हैं। लेकिन हाँ ये कह सकते हैं कि हाँ सात मार्च के बाद शायद पूरी तरीके से कुछ हो सके ltgrade में। तो थोड़ा सा दो तीन दिन हम लोग वेट कर लेते हैं। और देखिए आचार संहिता का पोर्टल से कोई लेना देना नहीं है, पोर्टल खुलेगा, काउंसलिंग भी पूरी होगी और कोरोना से भी कोई मतलब नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये सारा की सारा काम ऑनलाइन है। वहाँ हम लोगों को डायरेक्ट जाना नहीं है, कोई दस्तावेज़ से रिलेटेड वहाँ कोई आ, मतलब व्यक्तिगत रूप से कोई कार्य नहीं करना है, बस सारे कार्य ऑनलाइन ही होना है। तो ना ही कोरोना से मतलब है, ना ही ना ही मतलब आचार संहिता से मतलब है। तो पोर्टल हमारा अप्रैल में ही खुलना है, अप्रैल में ही जल्द से जल्द हम लोगों को काउंसलिंग कंप्लीट कराने पर फोकस करना होगा। तो टेंशन ना लीजिए, बस दो तीन दिन और वेट कीजिए, और क्या कर सकते हैं, बस यही कर सकते हैं। बाकी और ख़बरें हम लोग देखते हैं।
संवेदनशील क्षेत्रों में चुनाव केंद्रीय बल की निगरानी में, तो पंचायत चुनाव के लिए मिली अर्धसैनिक बलों की दस कंपनियाँ। तो जो है आप यहाँ देख सकते हैं कि प्रदेश के संवेदनशील क्षेत्रों, खासकर नक्सल प्रभावित सोनभद्र, चंदौली, मिर्जापुर में पंचायत चुनाव केंद्रीय अर्धसैनिक बलों की निगरानी में होंगे। तो ये भी पूरी खबर आप लोग देख सकते हैं। और स्वास्थ्य विभाग के संविदा कर्मियों की नियुक्ति में हो रही धांधली, तो आप लोग ये भी देख सकते हैं कि धांधली हो रही है। और संयुक्त स्वास्थ्य आउटसोर्सिंग संविदा कर्मचारी संघ ने स्वास्थ्य मंत्री को सौंपा पत्र। तो ये चीज़ें गलत होती हैं, धांधली और ये सब, मतलब इससे क्या है कि जो सीरियस कैंडिडेट हैं उन लोगों के साथ धोखा या उन लोगों के साथ ही ज़्यादा प्रॉब्लम आती है। तो ये खबर भी आप लोग देख सकते हैं। शासन ने सभी कर्मचारियों को इकतीस मार्च तक जेम पोर्टल से टेंडर प्रक्रिया के तहत नियुक्ति का निर्देश दिया है। इससे पहले कार्यरत कर्मचारियों को समायोजित करने के निर्देश हैं। इसके बाद भी सीएमओ, सीएमएस मनमानी तरीके से नियुक्ति कर रहे हैं। और यूनिफॉर्म, जूते, मोजे और बैग खरीदने के लिए ग्यारह सौ रुपये, तो ये भी खबर आप लोग देख सकते हैं। ये बेसिक शिक्षा विभाग की तैयारी है, अभिभावक के खाते में भेजेंगे राशि। पहले स्कूल से निःशुल्क मिलती थी, अब नई व्यवस्था की है तैयारी। और स्कूलों को जो बंद करने का निर्णय ले सकेंगे डीएम, तो ये लिखा है कि राजधानी में पत्रकारों से में मुखातिब डॉक्टर शर्मा ने कहा कि पंचायत चुनाव के बाद यूपी बोर्ड की परीक्षाएँ प्रारंभ होंगी। मई में ही ये परीक्षाएँ शुरू होंगी। मालूम हो प्रदेश सरकार ने सभी बोर्ड के कक्षा आठ तक के स्कूलों को ग्यारह अप्रैल तक बंद रखने का आदेश पहले से ही दे रखा है। और जो है आप देख सकते हैं कि कोरोना की वजह से इन्होंने कहा है कि जिलाधिकारी जो है खुद भी डिसीज़न ले सकेंगे। और जो है चुनाव के कारण A A R P I T परीक्षा स्थगित। पश्चिम बंगाल में विधानसभा चुनाव के मद्देनज़र 10 अप्रैल को आयोजित होने वाली शिक्षकों की परीक्षा जो annual refresher programme in teaching को स्थगित कर दिया गया है। और इसका जो है आ, मतलब आयोजन नेशनल टेस्टिंग एजेंसी यानी एनटीए को करना था। अब एनटीए दोबारा परीक्षा की तारीख तय करेगी। ये भी देख सकते हैं कि सिविल सेवा परीक्षा की समग्र तैयारी कराएगा सफलता का महाविशेषांक। अगर ये मतलब विशेषांक लॉन्च किया गया है अमर उजाला की तरफ से, तो अगर आप लोग इंटरेस्टेड हों तो इसको ले सकते हैं, बहुत ही अच्छा है, आपकी तैयारी में इससे हेल्प मिलेगी। और जो है इसको आप पूरी खबर यहाँ संबंधित खबर देख सकते हैं। और पढ़ाई पढ़ाई छोड़ पंचायत चुनाव में ताल ठोक रहे युवा, गाँव में हाईटेक सुविधाएँ उपलब्ध कराने का वादा, प्रधान से लेकर जिला पंचायत सदस्य पद पर दावेदारी। तो वाकई ये मतलब अच्छी भी बात कह सकते हैं कि और एक तरफ तो वैसे भी पढ़ाई में युवा परेशान हैं, देख ही रहे हैं आप लोग। तो यहाँ ये देखिए महाराष्ट्र के पुणे से एलएलबी कर रहे थे ब्रजेंद्र और एमएससी छोड़कर आए शुभम, एमए कर रही निधि भी मैदान में। तो ये सारी खबरें भी आप देख सकते। और जो लोक सेवा आयोग लगातार रिजल्ट जारी कर ही रहा है, आप लोग देख सकते हैं मेडिकल कॉलेजों को मिले इकतीस नए असिस्टेंट प्रोफेसर, UPPSC ने जारी किया अंतिम चयन परिणाम। तो ये खबर भी आप लोग देख सकते हैं। और नया सत्र शुरू होने के बाद ऑनलाइन सेशन की तैयारी, ऑनलाइन कक्षाओं की ओर बड़े प्राइवेट स्कूल। तो लगातार कोरोना का कोरोना का कहर बढ़ता जा रहा है और इसी के मद्देनज़र जो है ऑनलाइन ही एक विकल्प है, तो वही जो है प्राइवेट स्कूल इसी की ओर बढ़े हैं। परिषदीय स्कूलों में शिक्षक रहकर कराएंगे बच्चों के एडमिशन, तो ये भी आप खबर देख सकते हैं। और ये खबर आप लोग देख सकते हैं कि इस इलाहाबाद विश्वविद्यालय के परीक्षार्थियों ने घेरा परीक्षा नियंत्रक का कार्यालय, पहले दिन ही जो है ऑनलाइन परीक्षा धड़ाम हंगामा। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि पहले ही दिन ऑनलाइन परीक्षा गले की फांस बन गई, अपलोड और डाउनलोड में ही फंसे रहे परीक्षार्थी और ईमेल से और ऑफलाइन जमाई कर जमा कराई जाएंगी कॉपियाँ। और परिषदीय स्कूलों के विद्यार्थियों को मिलेगा मुफ्त अनाज, परिवर्तन लागत की धनराशि जो है खातों में भेजी जाएगी। अनाज का वितरण कोटेदार के माध्यम से कराया जाएगा। इसे लेकर अभिभावकों को प्राधिकार प्रपत्र मुहैया कराया गया है। बीस बीस अप्रैल तक इसका वितरण सुनिश्चित कराया जाएगा। वहीं खाद्य सुरक्षा भत्ता की धनराशि सीधे खाते में भेजी जाएगी। और गूगल सीट पर डाटा होगा अपलोड, फर्जी शिक्षकों के मामले में शासन ने दिया निर्देश, वी वीएसए ने वीईओ को दी जिम्मेदारी। तो जो है कार्य पूर्ण करने के लिए चार नोडल अधिकारी भी नामित। गूगल सीट पर डाटा पूर्ण कराए जाने के लिए बीएसए ने चार नोडल अधिकारी नामित किए हैं, जिन्हें अलग अलग ब्लॉकों की जिम्मेदारी सौंपी गई है। नोडल अधिकारियों में खंड शिक्षा अधिकारी हरगोविंद सिंह, जिला समन्वयक विवेक जायसवाल, दीपक पटेल व अमरेंद्र मणि त्रिपाठी शामिल हैं। जिले में कार्यरत संदिग्ध या फर्जी शिक्षकों, शिक्षा मित्रों, अनुदेशकों का डाटा गूगल सीट पर शासन स्तर से मुहैया कराने का निर्देश मिला है। इसे लेकर सभी खंड शिक्षा अधिकारियों को निर्देशित कर दिया गया है। मैं खुद इसकी निगरानी करूंगा, जल्द से जल्द शासन की रिपोर्ट प्रेषित की जाएगी। तो ये जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी का कथन है, तो ये भी आप लोग देख सकते हैं। और प्रवक्ता पदों पर लगातार रिजल्ट जारी हो रहे हैं। यहाँ देख सकते हैं कि यूपी लोक सेवा आयोग ने अर्थशास्त्र के आठ पदों और प्रवक्ता भूगोल के नौ पदों पर सीधी भर्ती का अंतिम चयन परिणाम शनिवार को जारी कर दिया। और आठवीं तक के सभी स्कूल और कोचिंग संस्थान जो हैं ग्यारह तक बंद हो गए हैं, तो इससे संबंधित नोटिस आप लोग कल ही देख चुके थे। अब जो है शैक्षणिक कार्य ग्यारह अप्रैल तक बंद करने का आदेश जारी कर दिया गया है। और ये भी आप खबर देख सकते हैं, स्कूलों में रखने होंगे तेरह रजिस्टर, पूर्व के रजिस्टर भी अभिलेखों के रूप में संभाल कर रखे जाएंगे। आय व्यय पंजिका और चेक इश्यू पंजिका को एक कर दिया गया है। बाकी आप यहाँ खबर पूरी देख सकते हैं। चलिए आज के वीडियो में बस इतना ही, बाकी कल कोई अन्य अपडेट निकल कर आएगी तो आप तक ज़रूर साझा की जाएगी। Thank you, bye bye.